नमस्कार फ्रेंड्स मेरी अमीर सोई में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैं साबूदाना आलू की चकली की रेसिपी लेके आए हूँ बस 15-20 मिनिट आप मेहनत किजिए और सालों स्टोर किजिए बहुत ईजी तरीके का ये चकली है और मौसम भी अभी बहुत अच्छ है इस तरह के चीजों को बनाने के लिए श्टोर करने के लिए तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राइ करकी देखिए और हमने इस वीडियो को बहुत ईजी तरीके से बना के पेस किया है आपके सामने आप एक बार इसे जरूर बनाईए और आपको अगर इस चकली में अच्छा स्वाद आता है बनाने का तरीका आसान लगता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए वीडियो को लाइक और सेर किजिए तो चकली बनाने के लिए सबसे पहले हमने दो तीन आलू लेना है तो आलू उबला हुआ है इसे छिल लेते हैं उसके इसे पाणिटैन yaloo को तयार लेते हैं तो देखी एक दम पतला से हमने कदूकस किया है और यह बहुत बढ़िया मैस होगा और साबुदाना हमने एक कटोणी लिया था उसे पानी में भीगो दिया एक घंटे पहले बहुत जादा पहले मैंने नहीं भीगोया है और पानी इस ज्यादा पानी इसमें नहीं यूज करना है तो दो कटोरी हम पानी डालेंगे हलका सा दो कटोरी से कमी है ये पानी पूरा कटोरी भी हम भरनी रहे हैं तो ये हमारा साबुदाना और पानी तयार हो गया इसमें हम थोड़ा सा जवाइन डाल देंगे और सिंधा नमक भी आप ड गास अगैस ऐसे कड़ा है एक कड़्ा tomato could be aउतना हीजर्ण के ऐउं मिर्ची चीली आउप इसमें डाल सकते हैं अब फ्लेम को मीडियम ह्या हाई रखते हुएड़ी तो ये इसमें चारा सहीर्डा को एउर कभी low कभी high करके या तो आप medium पे पकाईए और थोड़ा सा हल्दी हम इसमेड करते हैं हलका सा color आजा इसके लिए food color ना यूज करके आप हल्दी डाल सकते हैं बरत में हल्दी तो खाते हैं तो इस तरह से हम ये बरत के लिए spasily बना रहे हैं तो चिंधा नमक को यूज करना है और थोड़ा सा हल्दी हमने color के लिए भी डाल दिया अब हम flame को low कर दिये हैं low flame पे हम इसे तीन से चार मिनिट पकाएंगे तो एक अच्छा सा हुवा लाने लग जाएगा उसके बाद हम फिर इसे low कर देंगे और फिर इसे दो तीन मिनिट पकाएंगे और बहुत जादा गाढ़ा हमें नहीं करना है step by step हम इसमें बहुत अच्छी तरीके से बताएं हैं आपको आप इस वीडियो को देखिए और इसे जरूर ट्राइ कीजिए बिना कोई mold बिना कोई machine का इसे बना सकते हैं और बहुत बढ़िया हमारा चकली बन के तयार होगा और फटा फट बन के तयार होगा तो देखिए साबुदाना हमारा बिल्कुल पकने लगा है इसे ज़्यादा मैस हमें नहीं करना है अब इसमें हम आलू को डाल देते हैं जो already हमारा मैस किया हुआ है तो बहुत ज़्यादा महिनत की बात ही नहीं है अब इसे एक बार mix करेंगे और दो से तीन मिनिट का time दें करेंगे हलका सा ये दोना एक दूसरे में मैस हो जाए मिल जाए इतना ही हमें पेंगाना है नहीं बहुत пользовac sena कजा बहुत ज्यादा भी नहीं करना है सुखाना भी नहीं है और पतला भी मिनिए ही लजा 경찰े हूए कि इस तरह कर आ के दीयार हुआ है अब इस तरह कर इस तरह का भी सब्सक्राइब क। कर लिए इतना ही ठंडा करना कि इसे हम हांथ से छूस के तो जाधा ठंडा कर देगे तो यह बहुत ही हो सकता पूरा ठंधा भी नहीं है अब इसे हम एक थैली से बनाएंगे कोई ही आवा सकता नहीं है इसे बहुत इजी तरीके से बनता है बहुत आराम से बन जाता है तो अब इसके अंदर हम इस लिक्विट को भर देते हैं और फिर उपर से चाहें तो आप पकड़के भी मना सकते हैं तो रवर्ट बेंड भी लगा सकते हैं तो इस तरह से करके और उपर से हम रवर्ट बेंड लगा लेते हैं देखिए थैली बिलकूल हमारा तयार हो गया और आप रवर्ट बेंड को हटाईए बापीस भरिए बापीस बना लीजिए और बहुत अच्छा अच्छी मातरा में इसमें हम साबुदाने को डाल चुके हैं तो काफी ज्यादा चकली बनके तयार होगा एक थाली लेते हैं उसके उपर हमने इस तरह से थैली को कट करके डाल दिया है आप चाहें तो कोई टेबल पे या च्छत पे वैसे भी डाल के आप बना सकते हैं हम वीडियो बनाने की हिसा आप से बता रही हूं तो एक थाली को डाल देते हैं ताकि चकली को निकालने में बहुत आसानी होता है इस प्लास्टिक के उपर से तो इस तरह से गोल करते हुए और चकली को तयार कर लेते हैं बस बहुत ईजी इस टेप है मसीन की भी कोई आवश्कता नहीं है और बस आप इसे टी टाम के लिए महमानों के सामने भी रख सकते हैं बहुत बढ़ियां है ये और बरत के लिए तो आप खास करके इसे बना सकते हैं तो देखिए ये कितना बढ़ियां तयार हो गया है आप छोटा बढ़ा कैसे भी बना लीजे और ये बहुत ईजी तरीका है बनाने क और स्वाद भी इसमें जीरे का और जवाईन का आ रहा है तो बहुत बढ़ियां बनके तयार हो रहा है तो यह हमने बना लिया इस तरह से दो तीन धालियों में इस विशें डाल देंगे और उसके बाद हम इस से इसे साम को बापीस लेंगे और आपको फिर हमी बता रहे हैं यह साम को हमने बापीस ले लिया इसका हल्दी का कलर तो थोड़ा उड़ गया है फीका हो गया है अब इसे सिंपल तरीकी से एक तरफ से सुख गया है तो हम इस तरह से पलड देंगे ज्यादा सुख जाएगा तो ह सकता है यह तूट जाए उखाड़ने के चक्कर में निकालने के चक्कर में तो हम इसे थोड़ा गीला है एक तरफ से तभी हम निकाल लेंगे यह हमारा सुक के भी तयार हो गया हम बापिस रख दिये थे यह हमारा चकली बिल्कुल सुक के तयार हो गया है स्टोर करने के लिए और तल के हमने आगे वीडियो में बताया है बहुत बढ़ियां बनके तयार होता है डियर फ्रेंट आप इसे जरूर ट्राइ करें और आपको ये रेस्पी पसंद आये तो मेरे चैनल को अपना सपोर्ट दे, प्यार दे और सब्सक्राइब करें वीडियो देखनी के लिए बहुत बहुत धर्निवाद